जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी Aadhar card में अपना एड्रेस को अपडेट कराना चाहते हैं तो अभी तक क्या होता था, आपको प्रधान से प्रमाणित कराना होता है या आपको कोई डॉक्यूमेंट देना होता है या आपको निवास देना होता है। लेकिन अभी आपको UIDAI ने एक नया ऑप्शन निकाला है जिसके ज़रिए आप सेल्फ डिक्लेरेशन के फॉर्म को भरकर खुद से प्रमाणित करके आप अपने गार्जियन से प्रमाणित करवा के वही एड्रेस आप अपने Aadhar card में अपडेट करा सकते हैं। तो फाइनली ये विदाउट विदाउट प्रूफ के आप Aadhar card में ये वाला फॉर्म को भरकर आप प्रमाणित खुद से यहाँ पर सिग्नेचर करके अपने गार्जियन से सिग्नेचर करा के आप इस Aadhar card में एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। तो ये self declaration form आपको कैसे भरना है इसके बारे में यही आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही इसे आपको कैसे download करना है ये भी आपको बताने वाला हूँ। तो चलते हैं सीधा मोबाइल की स्क्रीन पर। आपको कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, क्रोम ब्राउज़र हो या गूगल हो, आपको कोई भी ओपन कर लेना है। तो फाइनली मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप कर देना है U I D A I dot G O V dot in, आपको टाइप कर देना। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर हिंदी इंग्लिश आपको जो भी सेलेक्ट करना है, जो भी आपको आता है वो सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर ये साइड थोड़ा सा बैक हो गई है तो मैं फिर से टाइप करता हूँ UIDAI। उसके बाद मैंने सर्च के ऑप्शन पर क्लिक किया, इंग्लिश के ऑप्शन पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद आपको यहाँ पर फॉर्म को कैसे download करना है इसके बारे में पहले आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर क्लिक करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको जो थ्री लाइन का ऑप्शन मिलता है आपको यहीं पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है। यहाँ पर इस प्रकार का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर माई आधार का ऑप्शन मिलेगा, UIDAI का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर जो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, अबाउट UIDAI का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर करना क्या है, माई आधार के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप माई आधार के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं नीचे आपको download का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको सिंपली download वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप download वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आधार इनरोलमेंट अपडेट फॉर्म आप download कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे जो list of list of supporting document नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, लिस्ट ऑफ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपको download कर लेना है इसको। ये मेरा download हो चुका है पीडीएफ में। तो इस प्रकार का फॉर्म यहाँ पर दो तीन फॉर्म आ जाते हैं। तो आपको सेल्फ डिक्लेरेशन वाला फॉर्म को आपको प्रिंट करा लेना है। अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप आसानी से प्रिंट करके उसमें अपने गार्जियन से प्रमाणित करा के अपनी डिटेल भर के, अभी आपको बताऊंगा कैसे आपको डिटेल भरना है। तो आपको बता दूं कि कौन सा फॉर्म को आपको प्रिंट कराना है। तो ये वाला जो फॉर्म है आपको यही वाला फॉर्म को प्रिंट कराना है।
इतना सा ये फॉर्म है, आपको यही वाला फॉर्म को प्रिंट कराना है, आपको अदर कोई भी फॉर्म को प्रिंट नहीं कराना है। ये इंस्ट्रक्शन है, नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन है वो सारा। पहले क्या होता था, इस फॉर्म को भरकर आप प्रधान से प्रमाणित कराते थे या आप ग्रुप ए के गजेटेड ऑफिसर से कराते थे। तो अब यहाँ पर ऐसा नहीं है, आपको इस फॉर्म के खुद से प्रमाणित करके आप Aadhar card में एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। तो फाइनली मैंने जान लिया है कि फॉर्म को download kaise करना है। अब बात कर लेते हैं कि इस फॉर्म को आपको भरना कैसे है। दोस्तों, इस फॉर्म को भरने के लिए आपको अपने घर में किसी भी अपने गार्जियन में, यानी कि अपने घर में किसी का भी आधार, अपने मम्मी पापा का आधार यूज कर सकते हैं, या आप अपने वाइफ के आधार में एड्रेस चेंज कराना चाहते हैं तो आप अपने पति का आधार यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दोनों आधार को लेकर बैठना है। उसके बाद आपको बता देता हूँ कि आपको यहाँ पर भरना क्या-क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो ऑप्शन आता है, फर्स्ट जो ऑप्शन आता है नेम ऑफ आधार का, तो यहाँ पर आपको जैसे कि आप अपने घर के गार्जियन से Aadhar card को अपडेट करा रहे हैं, अपने फादर से करा रहे हैं या आप अपने हस्बैंड से करा रहे हैं, आप अपने वाइफ का पता चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर अपना ही एड्रेस डालना, यानी कि जिसके आधार से आप एड्रेस को चेंज करा रहे हैं आपको उनका यहाँ पर नेम डालना है। उसके बाद जैसे कि अगर आप आप एक बेटे हैं और आप अपने फादर के ज़रिए अपना Aadhar card को address update करा रहे हैं तो आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने फादर का नेम डालना है। उसके बाद आपको अपने फादर का यहाँ पर पूरा एड्रेस डाल देना है, परमानेंट जो भी एड्रेस है आपको पूरा एड्रेस डालना है। उसके बाद आपको Aadhar card अपने फादर का डालना है। अगर आप अपनी वाइफ का चेंज कर रहे हैं तो आपको आप पति का यहाँ पर Aadhar card डालना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आता है this resident, यहाँ पर देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पर नाम डालना है। अब आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है जिसका भी आप Aadhar card में एड्रेस चेंज करना चाहते हैं। जैसे कि अपनी पत्नी का Aadhar card में एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम डालना जिसके Aadhar card में संशोधन होना है। उसके बाद यहाँ पर आपको उसका रिलेशन डालना है, रिलेशन लिखना है कि आप उनके, जैसे कि आप अपने पत्नी का एड्रेस चेंज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर अपने पति का यहाँ पर ना वाइफ डालना है। आपका जो भी, जैसे कि मैं अपना address चेंज कर रहा हूँ तो मैं जिसके ज़रिए अपना एड्रेस चेंज कर रहा हूँ, जिसके डॉक्यूमेंट से, आपको उसका रिलेशन लिखना है कि आप क्या हैं। जैसे कि अगर आप पत्नी का अपना एड्रेस चेंज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर वाइफ लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर भी आपको अपना सिग्नेचर करना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर भी आपको उसी व्यक्ति का नाम डालना है जिसके आधार में संशोधन हो रहा है। उसके बाद यहाँ और यहाँ मिलाकर आपको यही नाम डालना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर उसी व्यक्ति का नाम डालना है जिसके Aadhar card में संशोधन हो रहा, ना कि अपने गार्जियन की डिटेल डालना है। उसके बाद यहीं पर आपको अपने अपना ही नाम डालना जिसके Aadhar card में संशोधन हो रहा है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको डेट लिखनी है। डेट आपको याद रहे कि आपका जो आज जैसे आप डेट डाल देते हैं उसके तीन महीने तक ही वो वैलिड रहता है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर कर लेना है, जो भी आपका नेम है Aadhar card में वो सिग्नेचर आपको किससे कराना है, जो भी जैसे कि अगर आप अपने पत्नी का एड्रेस चेंज कर रहे हैं अपने आधार के माध्यम से तो यहाँ पर आपको हस्बैंड के यहाँ पर सिग्नेचर चाहिए। अगर आप फादर के ज़रिए चेंज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर फादर का सिग्नेचर चाहिए। उसके बाद डेट डालेंगे और आपको मैं बता दूं कि ये सारा कुछ आपको इंग्लिश में कैपिटल लेटर में लिखना है, यानी कि बड़े अक्षरों में आपको लिखना है, कैपिटल लेटर में हिंदी इंग्लिश में लिखना है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।